ये थोड़ा टाइम ले रहा है। तो अच्छे से आपको बताता हूँ, अगर आपने एमिटी में एडमिशन लिया है तो एमिटी के अमेज़ोन के बारे में जानना चाहते हो तो सब कुछ बताऊँगा, तो अच्छे से देखना, मज़ा आएगा।
<laughs> हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? बढ़िया, बिंदास, झक्कास होना भी चाहिए। तो काफ़ी दिनों बाद मिल रहे हैं। जी हाँ, थोड़ा ये यूट्यूब लाइफ से थोड़ा हट के रियल लाइफ में मैं जी रहा था, मतलब वीडियो नहीं डाल पा रहा था, मतलब थोड़ा बिजी था शेड्यूल। तो आज सडनली वीडियो कैसे, और आज का टॉपिक क्या है, या बिना टॉपिक के वीडियो है? नहीं भाई, टॉपिक है। आप सबको पता है मेरी ग्रेजुएशन चल रही थी एमिटी यूनिवर्सिटी से, और ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गई, b.com ऑनर्स की है मैंने। सो अब टाइम आया है जो सिक्योरिटी रिफ़ंड हम स्टार्टिंग में डिपॉजिट करवाते हैं उसका रिफ़ंड का। तो एक फॉर्म फिल करना है छोटा सा, और अमेज़ोन, ये जो एमिटी का पोर्टल है अमेज़ोन, सबका, सारे एमिटी का एक ही पोर्टल होता है अमेज़ोन, जहाँ बच्चों की लॉगिन आईडी पासवर्ड होता है। ये जैसे हर यूनिवर्सिटी का एक पोर्टल होता है जिसमें स्टूडेंट की लॉगिन आईडी और पासवर्ड होता है, इवन फैकल्टीज़ का भी होता है। कुछ लोग ये सुन के हंस रहे होंगे, बट हमें पता है जो हंस रहे हैं वो क्यों हंस रहे हैं। <laughs> जो नहीं हंस रहे वो नहीं समझे, छोड़ दो, इतना तो इग्नोर करो। अच्छा, तो अब ये जो अमेज़ोन है, मैं लास्ट टाइम शायद अपना आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन करूँगा। तो सोच रहा हूँ एक मतलब पता होना चाहिए ना, बाद में याद रहना चाहिए कि क्या पोर्टल था, क्या था, और आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ थोड़ा ये। तो देखो कि मतलब क्या सिस्टम है इनका, क्या लॉगिन का पोर्टल है, क्या स्टूडेंट का प्लेटफॉर्म कैसा है, जहाँ पर हमें सब कुछ पता चलता है। हम रोज़ खोलते थे टाइम टेबल देखने के लिए, अटेंडेंस चेक करते थे, बाय चांस अटेंडेंस नहीं लगी हो तो मतलब बारह घंटे से पहले स्लॉट क्लोज हो जाता है, तो उसकी टेंशन के लिए जल्दी फैकल्टी को ढूंढ के अटेंडेंस लगवाते थे। बड़ा कम होता था बट होता ये भी था, और अच्छा सीन था यार, एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा है एमिटी का, बहुत अच्छे दोस्त बने हैं और अभी भी कनेक्टेड हैं हम सब। अभी तो ज़्यादा टाइम नहीं हुआ बट कनेक्टेड हैं और आगे भी रहेंगे। बस आप देखो, मैं आपको अमेज़ोन को अच्छे से दिखाता हूँ कि क्या क्या होता है। चलो,
तो ये सफारी ब्राउज़र ओपन करते हैं, A M I Amazon dot E D U, ये स्टूडेंट डॉट अमेज़ोन है एमिटी का पोर्टल।
तो ये है AMITY का पोर्टल, जिसमें हमारा student dot Amazon dot net है और अमेज़ोन का ये है। इसमें रिसेंटली हमारा होने वाला है Amity इंटरनेशनल लिटरेचर फेस्ट, जो Shiv Khera as a chief guest आ रहे हैं और इसमें देंगे। ये ऑनलाइन ही होगा, जैसे अभी आजकल सारे कॉलेज ऑनलाइन चल रहे हैं, बट आप जानते हैं मिस्टर शिव खैरा कितने अच्छे राइटर हैं और वो क्या बुक्स लिखते हैं। मैंने उनकी एक बुक पढ़ी है you can win by Shiv Khera, और ऑसम बुक है, आप एक बार चेक करो, मतलब मोटिवेटेड हो जाओगे पूरी लाइफ में। तो मेरा जो यूज़र नंबर है वो seven one five six three eight zero, password सही बताऊँ तो याद नहीं भाई। ये एग्ज़ाम्स का आखिरी मैंने इसमें रिज़ल्ट चेक किया था, इसके बाद मैंने ये अभी तक लॉगिन नहीं किया और अब लॉगिन कर रहा हूँ। तो सबसे पहले ये कुछ ऐसा प्लेटफॉर्म ओपन होता है जिसमें हमारा स्टार्टिंग में अटेंडेंस देखता है। हाँ भाई, मेरी अटेंडेंस हमेशा फुल रहती थी। यहाँ फ़ीस का बताया जाता है, मेरी फ़ीस कोई ड्यू नहीं रहती थी, अब तो सब ख़त्म ही हो गया है। हमारा एक ऑनलाइन क्लासेस जहाँ हो रही थी वो है माइक्रोसॉफ्ट टीम्स के उसमें, तो ये यहाँ से हम क्लिक करके लॉगिन कर सकते थे, आईडी पासवर्ड था और ये मेरी सीजीपीए। यहाँ था हमारा रोल नंबर, my name, यहाँ मैं पासवर्ड चेंज कर सकता हूँ, लॉग आउट कर सकता हूँ। ये मेरा रोल नंबर था। ये सब आज तक मैंने खोले नहीं। नोटिफिकेशन आ रखी है, role of hard work, literature, ये ये जितने भी इवेंट्स होते हैं उसकी नोटिफिकेशन आ जाती है। एग्ज़ाम से रिलेटेड कुछ भी नोटिस होता है तो यहाँ आ जाता है। और कोई भी इवेंट हम जो भी हुए हैं, वेबिनार हुए हैं कितने भी, तो वो सब यहाँ आ जाता है। तो दोस्तों जितनी भी हमारी क्लासेस होती है यहाँ दिख जाती है। माई क्लासेस में आज की डेट है October twelve two thousand twenty. My attendance, रोज़ की अटेंडेंस जो भी हमने क्लासेस अटेंड की होती है आज की डेट में उसकी अटेंडेंस दिख जाती है, कितनी एबसेंट है कितनी है। जर्मन में मेरी हंड्रेड में से हंड्रेड प्रेजेंट थी और जो भी एबसेंट होता है ना उसमें रेड मार्क आ जाता है, वरना आपको दिखा जाता है जैसे thirty six by thirty nine, तो मतलब तीन क्लासेस मेरी छूट गई थी। कोई नहीं, इतना तो होता ही है पूरे सेमेस्टर में। और ये इवेंट न्यूज़ इसको ज़्यादा देखना नहीं है, ये प्रेसिडेंट का मैसेज रहता है, I wish you a productive year ahead which, तो इसको इग्नोर कर दिया करते हैं हम, मतलब कोई इतना पढ़ने की ज़रूरत नहीं होती। फिर ये आता है ईमेल का, तो हमारी एक मतलब AMITY की एक ईमेल आईडी होती है, वो हमारी ईमेल आईडी ये होती है। पासवर्ड यहाँ से शो करूँगा बट आपको देख के क्या करना कोई फ़ायदा नहीं है। अब आ जाते हैं माई कोर्स। ये माई कोर्स ये हर सेमेस्टर वाइज आते हैं, जैसे फर्स्ट सेमेस्टर में हमारे कितने सब्जेक्ट थे, मेरे फर्स्ट सेमेस्टर में अराउंड दस सब्जेक्ट थे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस जर्मन। तो अभी मैं सिक्स सेमेस्टर के इससे दिखाता हूँ जो मेरा कंप्लीट हो चुका है।
मैं बीच में एक्टिंग में भी था, Amity school of film and drama. तो इसमें जैसे हमारे इंटरनल में मार्क्स, इस बार मुझे मार्क्स बड़े कम दिए, पता नहीं क्यों। इंटरनल सब अच्छा हुआ, जो भी हुआ, अब जो दे दिए दे दिए, मार्क्स डजेंट मैटर। तो ये है अटेंडेंस। अटेंडेंस के भी मार्क्स होते हैं। अगर आपकी 95% से ऊपर होती है तो 5 मार्क्स होते हैं, 92 से होती है, 95 से नीचे होती है तो 4 मार्क्स होते हैं। और ऐसे ही हमारे इंटरनल में मार्क्स मिलते हैं। 5 मार्क्स अटेंडेंस के होते हैं हर सब्जेक्ट के। माय कोर्स देख लिया। अप्लाई फॉर डिग्री, ये अभी आया है क्योंकि मैंने कर दिया है। Apply for degree link is applicable after the, तो अभी अप्लाई नहीं कर सकते, तो ठीक है। एग्ज़ामिनेशन में रिज़ल्ट दिखा दूँ आपको। रिज़ल्ट मेरा मतलब यार इतना टॉपर वाला सीन नहीं है, बट काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट है। फर्स्ट डिवीज़न है, इससे ज़्यादा इंसान को क्या चाहिए। तो फर्स्ट डिवीज़न है तो खुश रहो। ये मेरा नाम, मेरा roll number, student document, document हमें डाउनलोड करने पड़ जाते हैं अकेडमिक ईयर, ये सब ऐसे कभी डाउनलोड करने की इतनी ज़रूरत पड़ी नहीं तो फिर छोड़ो। फ़ी डिटेल, तो इसमें हमने जितनी भी फ़ी सबमिट की है, जैसे मेरा फ़ी स्ट्रक्चर देखो, फ़ी रिसिप्ट, तो मैंने छः सेमेस्टर में ये ये मेरी फ़ी रिसिप्ट नंबर है और इतना इतना अमाउंट सबमिट किया। टोटल अपनी फ़ी बताऊँ तो, तो टोटल मेरा छः लाख सत्रह हज़ार में कंप्लीट हो गई है ग्रेजुएशन। आईटी सर्टिफिकेट इसमें यहाँ पर आ जाता है, मेरे नाम से आ गया है और कोई मिसिंग इनवॉइस है, है नहीं, मिस इनवॉइस एकेडमिक की, फ़ी स्ट्रक्चर, और ये था हमने जो हमने पे किया है सेमेस्टर वाइज। फिर सिक्योरिटी रिफ़ंड, ये मेन रीज़न है कि मैंने अभी ये खोला क्योंकि मेरे फ्रेंड फिल कर चुके हैं सिक्योरिटी रिफ़ंड, तो मुझे भी सिक्योरिटी रिफ़ंड चाहिए और उसके लिए मैं फिल कर रहा हूँ। हाँ, तो ऑप्शनल फॉर सिक्योरिटी रिफ़ंड, ये स्टूडेंट का नाम है, ये रोल नंबर है, सिक्योरिटी ट्वेंटी थाउजेंड की है, सेल्फ करे पेरेंट्स करे, पेरेंट्स कर देता हूँ, मम्मी के नाम से करवा लेता हूँ और इलेक्ट्रॉनिक रिफ़ंड करवा लेता हूँ। दोस्तों मैंने सबमिट कर दिया ये रिफ़ंड के लिए और अब मैं दिखाता हूँ आपको। फ़ी डिटेल हो गई, सिक्योरिटी रिफ़ंड हो गया, कन्वोकेशन रजिस्ट्रेशन करना होगा उसके लिए, नॉट एप्लीकेबल बिकॉज ऑफ पता नहीं, छोड़ दो, इग्नोर मारो। फिर गैलरी दिखाऊँ तो गैलरी में कुछ है नहीं। इमिग्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सॉरी रिकॉर्ड नो फाउंड, मतलब अप्लाई नहीं किया। अप्लाई फॉर ट्रांसलेट, इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं, नो रिकॉर्ड फाउंड, और लॉग आउट मतलब बंद कर देना। तो दोस्तों जितना अपने हिसाब से समझा सकता था मैंने आपको समझाया। यही है हमारा पोर्टल, online portal, और यही है कॉलेज। हम ऑलमोस्ट रोज़ ही चेक करते थे। हमारा टाइम टेबल का एक होता था जो अब हट चुका है क्योंकि क्लासेस ख़त्म हो चुकी हैं, कॉलेज पास आउट ही हो चुका हूँ ऑलमोस्ट। तो टाइम टेबल रेगुलर चेक किया करते थे इसमें और अटेंडेंस देखा करते थे। बट अब फाइनली AMITY कंप्लीट हो चुका है और लाइफ में आगे बढ़ना है, आगे की तरफ सोचना है, तो बस चलते रहो।